देश में कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए 21 दिन का लोगडाउन चारी है और ये 14 अपरेल तक रहने वाला है। सूत्रों की अगर माने तो जिस रफतार से कोरोना के मामले बढ़ रही हैं उससे सरकार लोगडाउन को बढ़ाने का फैसला ले सकती है। देश कोरोना का कहर झेल रहा है चारो तरफ कोरोना कोरोना का ही जिक्र है दुनिया भर की सरकारें बेबस हैं लेकिन कोरोना को हराने के लिए दुनिया ने कमर कसली है। कोरोना से अब तक 74 हजार से जादा लोगों की मौत हो चुकी है लाखों लोग संक्रमिक पाई गई है भारत में भी कोरोना की बज़े से मौत का आंकड़ा 1.500 तक पहुंचने वाला है कैसे कोरोना पर जीत हसल की जाए क्या है कोरोना का इलाज इन सबी सवालों का जबाब धूर्णे में सरकार ने 80 चोटी का जोर लगा दिया है क्या ये लोगडाउन 15 को खत्म होगा बता दें के 14 अप्रेल को पूर देशबंदी की अबदी समात हो रही है इसको लेकर अटकलें भी तेज हो गई है बताया जा रहा है कि कोविड-19 के संकट के चलते दुनिया भर में 195 मिलियन जॉब जाएंगी एकोनोमी अपने निचले इस्तर पर आ जाएगी ऐसे में भारत अगर लोगडाउन बढ़ाता है तो संकट के बादल गैरा सकते हैं इस बीज तेलंगना के मुख्यमंतरी केज चंदर शेकर राओ का कहना है क्यों अपने राज में लोगडाउन की अबदी बढ़ान के पक्ष में है मारास्ट, उत्रप्रदेश, आसाम, च्छतिसगर और ज्छारकन ने संकेत दिया है क्यों अगले मंगलबार को पूरी तरह से लागू प्रतिबंद को हटाने के पक्ष में नहीं है इसके कुल मरीज 5194 हो गई है ताजा आंकणों के मताबिक देश में अब तक 119 लोगों की मौत हो चुकी है इस बीच 401 लोग इलाज के बाद स्वस्त होकर अपने घर बापस जा चुके हैं क्या लोगडाउन खुलेगा इस बारे में फिलाल कहना मुश्किल है लेकिन अगर केस दिनों दिन बढ़ते हैं तो मुम्किन है कि लोगडाउन को आगे बढ़ाया जा सकता है 21 दिन का लोगडाउन है आप कम्प्लीटली घर पे रहिए घर से बाहर ना निकल लिए जो भी आपके एसेंसिल की सब चीजें है रोजमरा की जो चीजें है दूद सबजी जो भी है वो सब कुछ प्रधान मंति जी ने खह दिया है कि वो सब कुछ है बेले बेले है इसलिए जादा बाहर निकलने की जरूरत नहीं है, जादा हडबड़ी करने की जरूरत नहीं है, सारी चीजें उपलब्द हो रही है और इन चीजों की कहीं भी कोई कमी नहीं होगी कैमरा पासन पंकच के साथ दिल्ली से हिर्देश यादव यूस पॉइंट